नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बड़ा अपडेट चिकित्सा विभाग से एक बड़ी खबर, और वो बड़ी खबर ये है दोस्तों, वो आप लोगों के सामने है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की जानकारी, चिकित्सा इस, इस वक्त की बड़ी खबर, एनएचएम के हजारों संविदा कर्मियों की नियमितीकरण की जो राह है वो आसान हो गई है। विभिन्न सेवाओं में जो कार्मिक लगे हुए हैं या जुड़े हुए हैं उनकी संख्या है छत्तीस हज़ार एक सौ अठहत्तर और इनको समायोजित किया गया है Rajasthan contractual to civil post rules 2022 में। तो ये संविदा कर्मियों को शामिल किया गया एनएचएम को। तो आप लोगों ने कल ही वीडियो देख लिया होगा, मीडिया में न्यूज़ भी आप लोग देख सकते हैं। Rajasthan contractual hiring to civil post rules 2022 में समायोजन। अब जो नाम है वो भी चेंज यहाँ पे इन्होंने किए हैं, पदनाम को भी बदला है, साथ में वेतन जो है उसको भी इन्होंने बदला है। वेतन में हालांकि कुछ पदों में अच्छा डिफरेंस किया है, कुछ में ज़्यादा डिफरेंस नहीं किया है, अंतर नहीं हुआ है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें यहाँ पर देखिए, चिकित्सा सचिव डॉक्टर पृथ्वी ने लिखा मिशन निदेशक एनएचएम को पत्र, जिन संविदा कर्मियों को निर्धारित मानदेय से अधिक मिल रहा भुगतान तो ऐसे सभी संविदा कर्मियों के मौजूदा मानदेय को रखा गया यथावत। ठीक है, ऐसा कि मैंने कल भी एक ट्वीट करके जानकारी दे दी थी। एक सीएचओ का आप लोगों ने देखा होगा, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का अट्ठारह हज़ार नौ सौ किया गया था। काफ़ी सारे सीएचओ अभ्यर्थियों ने मैसेज किया या कमेंट किया, तो हमने उससे पहले ही आप लोगों को बता दिया था। यानी कि जिनको <clears throat> अट्ठारह हज़ार नौ सौ जैसे सीएचओ का इन्होंने निर्धारित किया और सीएचओ को फ़िलहाल पच्चीस हज़ार मिल रहा है, तो आपको पच्चीस हज़ार मिलते रहेंगे। ठीक है, इसका मतलब ये है कि जिनका पहले जो इन्होंने तय करा उससे ज़्यादा है तो आपको ज़्यादा ही मिलेगा। ठीक है ना, ये चीज़ है। उसके बाद अगर आपका सवाल ये हो कि भाई नौ साल बाद क्या मिलेगा, तो नौ साल बाद दोस्तों जो इन्होंने निर्धारित करा है, क्योंकि आपको तो पच्चीस हज़ार पहले मिल रहा है, आप नौ साल बाद मान लो आपको हर साल ये पाँच पाँच परसेंट का इंक्रीमेंट दे रहे हैं, आपका वो जो वेतन जा रहा है, यानी कि नौ साल बाद इन्होंने मान लीजिए बत्तीस हज़ार रुपये रखे हैं, ठीक है, तो आप तो बत्तीस से पार हैं। ठीक है, तो उस टाइम पे क्या करेंगे, आपको दो वेतन वृद्धि देंगे। क्या देंगे? दो वेतन वृद्धि। नौ साल बाद जिनको अब ज़्यादा मिल रहा है तो नौ साल बाद भी ज़्यादा होगा, इसलिए उनको क्या करेंगे, जब ज़्यादा होगा तो उनको दो वेतन वृद्धियाँ एक साथ दे दी जाएंगी। ठीक है, क्योंकि नौ साल पे कुछ ना कुछ तो मिलना चाहिए ना, तो इसलिए आपको ज़्यादा मिल रहा है तो नौ साल बाद दो एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट दे करके आपकी जो मानदेय वो बढ़ा दिया जाएगा। ये इस तरीके की चीज़ें हैं, आप लोगों ने देख लिया होगा। UTB इसमें शामिल नहीं है, एक सौ आठ इसमें शामिल नहीं है, एनएचएम को छोड़ के कोई शामिल नहीं है। बात ख़त्म, सीधी और स्पष्ट बात। अब आप लोगों के काफ़ी लोगों ने एक सवाल किया, साहब जोधपुर मेडिकल कॉलेज में स्टाफ नर्स की भर्ती, सीएमएचओ में UTB पैरामेडिकल इनकी भर्ती, साहब हमको तो एनएचएम की तहत भर्ती किया गया था। दोस्तों आपको एनएचएम का वेतन दिया जा रहा है, ना कि आपको एनएचएम ने भर्ती किया। आपको जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में जिला स्वास्थ्य जो समिति है, ठीक है, उसने आप लोगों को भर्ती किया है, ना कि एनएचएम। नेशनल हेल्थ मिशन ने ना तो आपको कोई ज्वाइनिंग लेटर जारी किया, ना नेशनल हेल्थ मिशन का इसमें कोई रोल है, ठीक है। तो जिन लोगों को UTB में काम करते हुए ये लगता है कि भाई साहब एनएचएम की सैलरी हमें क्यों दे रहे हैं, तो वो इसलिए दे रहे हैं भाई एनएचएम की सैलरी कम है और कोई UTB को लेकर अगर करेंगे तो फिर इनको ज़्यादा देना पड़ता, इसलिए इन्होंने क्या किया, सैलरी वाला जो पॉइंट है ना वो तो एनएचएम से उठा लिया साथियों, और बाकी चीज़ें जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में सीएमएचओ वगैरह ने मिलकर के आपका सिलेक्शन कर लिया UTB में, इसलिए UTB फिलहाल इसमें शामिल नहीं है। हालांकि किया जाना चाहिए था, लेकिन अगर किया जाएगा तो फिर ये जो परमानेंट जो भर्तियां हैं ये नहीं आएंगी, ये भी तय है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लाभ और हानि जो है सारी है इसमें। जो एनएचएम में लगे हैं उनको बेनिफिट है, और उनको बेनिफिट तब है जब सरकार उनकी जो पहले की नौकरी है छः साल, पाँच साल, ग्यारह साल दो भी है, उसको जीरो ना करे, उसको माने और फिर नौ साल में जो दायरे में आ रहा है उनको नौ साल का ही वेतन दिया जाए, तब तो एनएचएम को भी बेनिफिट्स है। अब ये क्या करें, ये तेरह हज़ार एक सौ पचास हैं एएनएम जो बहनें बेचारी पाँच साल से काम कर चुकी हैं, या स्टाफ नर्स जो एनएचएम में लगा है चार पाँच साल उनको हो गए, तीन साल हो गए, अब वो तो जीरो हो जाएगा, फिर एक से स्टार्ट होंगे, नौ साल पहुंचेंगे, उम्र कितनी हो जाएगी आप लोगों की खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों सरकार के नियम थे तो ये है, ये तो हम बताएं आपको एनएचएम शामिल किया गया, पूरा कैडर शामिल किया गया। एक और यहाँ पर दिक्कत है आप लोगों को कि भाई ये जो अब किसी ने कहा छः हज़ार स्टाफ नर्स फिलहाल एनएचएम में है क्या बोनस वाले हैं, तो ऐसा नहीं है, वो पूरी कैडर स्ट्रेंथ है दोस्तों। ये छत्तीस हज़ार एक सौ अठहत्तर है, कैडर स्ट्रेंथ है। एनएचएम के जो स्वीकृत पद हैं उनकी टोटल ये संख्या है, ना कि इतने कर्मचारी इसमें काम कर रहे हैं। मैंने पहले भी दीपावली पे जब एक वीडियो बनाया था तब भी मैंने बताया था और अब फिर बता रहा हूँ। तो ये देखिए काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन हो जाती है। नर्स के जो पद आप लोग देख रहे हैं छियासठ सौ उन्यासी एनएचएम के, ये स्टाफ नर्स फिलहाल इतने काम नहीं कर रहे हैं, ये टोटल स्ट्रेंथ है भाई साहब, ठीक है। सो समझने की यहाँ पे कोशिश कीजिए। इसी तरीके से एन ए एन एम्स का है, काफ़ी सारों ने कमेंट किया कि साहब ये संख्या तो बहुत ज़्यादा है, आप तो कह रहे थे कम होगा, तो ए एन एम की टोटल स्ट्रेंथ है तैंतालीस सौ दो की, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हो। तो तैंतालीस सौ दो ए एन एम फिलहाल एन एच एम में काम नहीं करे, जितनी काम कर रही हैं दो हज़ार, पंद्रह सौ, सत्रह जो कुछ भी होगा उतनों को यहाँ पर इसका बेनिफिट्स मिलेगा। तो ये टोटल स्ट्रेंथ है, स्वीकृत पदों की संख्या है, ना कि एक्चुअल में जो काम कर रहे हैं उन लोगों की, ठीक है। ये जानकारी थी आप लोगों के लिए।
NHM के अलावा UTB, PPP, 108 जो भी है, कोई कैडर शामिल नहीं है, ठीक है। ये नाम दिए गए हैं, आराम से नाम दिए गए हैं, पूरी पीडीएफ को आराम से पढ़ लिए, तसल्ली बख्श पढ़िए, ठीक है। और दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। CHO को जो वेतन मिल रहा था 25,000 मिलता रहेगा। ये अगर CHO के अलावा आप अगर आप कोई और भी पद पर काम कर रहे हैं हेल्थ डिपार्टमेंट में और आपको ये जो वेतन इन्होंने तय किया है इससे ज़्यादा मिल रहा है तो इस आपको जो ज़्यादा था वो ज़्यादा मिलता रहेगा, वो कम नहीं होगा, ठीक है। बेसिकली बात ये है। तो धन्यवाद साथियों, जय हिंद जय भारत। अब UTB 108 इन सबको शामिल क्यों नहीं किया गया, तो ये सरकार का जाने भाई, उसका जवाब सरकार दे सकती है, हमारे पास कोई उसका जवाब नहीं है। हमारी मांग ये है किया जाना चाहिए था, लेकिन अगर किया जाएगा तो फिर दिक्कत ये है कि आप फिर जो ये प्रथा है ये बहुत बुरी रहेगी। सरकार इन्हीं के सहारे क्या है कि अपना काम चलाएगी, फिर परमानेंट भर्ती आपको देखने को नहीं मिलेंगे। बेसिक सी बात ये है। तो धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद जय भारत।